Lepidoptera की एक और अच्छी फैमिली है नोक्टोइडिया की Noctuidae, इसको Phalenidae भी कहते हैं। इसमें मिलर बहुत इंक्लूड किए जाते हैं। ये मॉथ्स की एक बहुत बड़ी फैमिली है जिनको जनरली अपन ग्राउंड में देख सकते हैं। प्लांट्स को बहुत डैमेज करते हैं, ये वेरी डिस्ट्रक्टिव होते हैं। इनके लार्वी वो प्लांट को सरफेस पे, ग्राउंड की सरफेस पे ही कट कर देते हैं, इसलिए इनके जो लार्वा होते हैं कटवर्म भी कहलाते हैं। इसके अंदर साढ़े तीन हज़ार डिस्क्राइब्ड स्पीसीज अभी तक है, हमें ज्ञात हो चुकी है। मॉथ्स जनरली नॉक्टर्नल होते हैं, रात को ही मूव करते हैं और लाइट की तरफ अट्रैक्ट होकर के वहाँ पे मूव करते हुए देखे जा सकते हैं। फेलेनिड्स साइज और कलर में बहुत विभिन्नता देखने को मिलती है। इनके जो विंग्स होते हैं वो एक से दो इंच तक फैल सकते हैं जब फैली हुई कंडीशन में होते हैं। मीडियम साइज़ के होते हैं, बॉडी काफ़ी स्टाउट मोटी होती है, अच्छी मोटे साइज़ के होते हैं, छोटे नहीं होते हैं। फ्रेनुलम हमेशा पाया जाता है और प्रोबोसिस के अंदर एट्रोफी दिखाई देती है, उसमें थोड़ा सा चेंजेस दिखाई देता है। लार्वा जो होते हैं इसके लीफ पे भी फीड करते हैं, स्टेम्स पे भी फीड करते हैं, नीचे ज़मीन पे रूट्स पे भी करते हैं। और जनरली ये रूट्स पे अटैक करते हैं तो पूरा पूरा प्लांट डैमेज हो जाता है, रूट्स को कट कर देते हैं। और कुछ लार्वी इसके कटवर्म कहलाते हैं क्योंकि ये सर ग्राउंड सरफेस के ऊपर ही प्लांट के स्टेम को कट कर देते हैं, जिससे इसको कटवर्म कहते हैं। कुछ नॉक्टोइड्स को देखा गया कि उनके विंग्स में वेरिएशन दिखता है। फोर विंग की बजाय हाइंड विंग ज़्यादा चौड़ा होता है। लेबियल पैल्प्स फिलीफॉर्म टाइप के होते हैं और विंग्स के अंदर एम टू जो वेन है वो fang wing arrow is closer to the M three than to M one. Cubitus four branch होती है। लार्जेस्ट फेलेनिड्स जो है इरेबस ओडोरा एक ब्लैकिश स्पीसीज है, चार पाँच इंच इसके वाइड जो जो विंग्स हैं चार पाँच इंच फैल सकते हैं इसके अंदर। लार्वी इसका prefer to feed on the various leguminous trees. Leguminous tree के जो प्लांट्स होते हैं उसके ऊपर फीड करना पसंद करता है। एक इसका आर्मी वॉर्म भी कहलाता है, Syrphus unipuncta, feed on the various grasses and wheat and corn. एक कॉर्न ईयर वर्म भी है, हेलियोथिस। हेलियोथिस का नाम आपने काफ़ी सुना होता है, बहुत डिस्ट्रक्टिव पेस्ट होता है ये। आर्मी गेरा, इसको कॉटन बॉल वर्म के नाम से भी जाना जाता है, हेलियोथिस को, आर्मी गेरा को। ये बहुत ही सीरियस पेस्ट है, हमारे प्लांट्स को, वीट और इनको काफ़ी, कॉटन को काफ़ी डैमेज करता है। दूसरे प्लांट्स में भी कॉर्न, कॉर्न को, टोमेटो को भी डैमेज करता है। Few species in this group called looper because They have only three pairs of proleg और ये क्रूसीफेसी जो होती है, क्रूसीफेसी जो बॉटनी की स्पीसीज है, वो फैमिली है, उनके प्लांट्स के ऊपर लूप लाइक जो जियोमेट्रिक लार्वा होता है, लूप लाइक स्ट्रक्चर के ऊपर पाए जाते हैं। Only two middle pair of abdominal leg. Cabbage looper Trichoplusia is a serious pest of cabbage. इसके एडल्ट ब्राउनिश कलर के होते हैं। आपने जो हॉक मॉथ देखे थे उसी से थोड़े बहुत मिलते जुलते हैं, साइज में थोड़ा सा फर्क होता है। और ये भी एक Lepidoptera की बहुत इम्पोर्टेंट फैमिली है। इसके ऊपर बहुत से यार कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसको आपको जरूर करना चाहिए तैयार।